पिछले पार्ट में जो है हमने कई सारे वाइट बोर्ड के प्राइस और साइज़ के बारे में बात किया था। तो चलिए इस बार जो है हम बात करने वाले हैं कि भैया वाइट बोर्ड को अगर आप यूज़ करना चाहते हैं आ, अगर किसी दीवार पे कील ठोक कर टांगने की बजाय डायरेक्ट किसी स्टैंड पे लगाना चाहते हैं तो उस स्टैंड का प्राइस क्या आएगा और कैसा स्टैंड आपने लेना है। तो फ्रेंड सबसे पहले जो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें स्टैंड में जो है दो प्रकार प्रकार की क्वालिटी है। जैसे मैं ये हटा देता हूँ जिससे मैं आपको बता सकूँ कि एक में जो है आपकी ये लेग्स जो है फोल्ड हो जाती हैं, अंदर चली जाती हैं तो उसको असेंबल करना, उसको फिट करना थोड़ा सा ट्रिकी टाइम कंज्यूमिंग हो सकता है। जबकि जो ये फिक्स लेग वाला जो ये वाइट बोर्ड स्टैंड है, इसमें जो है ये लेग जो है फोल्ड नहीं होती है। इसके साथ आपको एक बड़ा बॉक्स मिलेगा जिसमें आप इसको रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं इसके फटाफट आपको फीचर बता दूं। तो इसमें जो है आप तीन प्रकार के तीन हाइट पर जो है बोर्ड लगा सकते हैं। ये देखिए, ये डंडा सा दिया हुआ है, एक प्रकार का एंगल दिया हुआ है, तो हमने तीनों एंगल खोल रखे हैं। तो ऊपर तो आपके छोटे बोर्ड लग सकते हैं, जैसे ये मैंने कई साइज़ के बोर्ड ले रखे हैं, तो मैं कई वीडियो जो है लाइव भी डालता रहता हूँ। जैसे हमने यूँ लगा दिया तो ये हमारा जो छोटा बोर्ड है वो ऊपर आएगा। और अगर आप थोड़ा मीडियम साइज़ का लगाना चाहते हैं, जैसे ये मेरे पास डेढ़ बाय वन फीट के आसपास है, तो मैं ये शायद ये मेरा यहाँ पर आ जाएगा। तो ऐसे जो है आप डिफरेंट हाइट में लगा सकते हैं। तो आप जो है मैक्सिमम जो है बोर्ड का जो साइज़ जो है सेलर जो बताता है वो है सिक्स बाय फोर फीट का। वी होप आने वाले टाइम में जो है हम उसका भी टेस्टिंग करके रखेंगे, क्योंकि ये वाइट बोर्ड जो है सिर्फ ड्राइंग हो या ऑनलाइन क्लासेस के अलावा आप चाहो तो जैसे ये बैकग्राउंड है मेरा काफ़ी ख़राब हो रहा है, तो उसको ढकने के लिए, उसको कवर करने के लिए भी कर सकते हैं। मतलब बोर्ड पीछे लगा दिया, आप उसके आगे बैठ गए और अपनी ऑनलाइन क्लासेस आप कर सकते हैं। मतलब बोर्ड का आप दो प्रकार से यूज़ कर सकते हैं। और अब जो है ये देखिए, ये भारी बोर्ड है, ये आप यहाँ पर लगाएंगे या नीचे लगाएंगे, ऊपर जो है इसका एंगल सही नहीं आता। तो चलिए जैसे मैं ये एंगल्स बंद कर देता हूँ ऊपर के, इसको बंद करना पड़ता है। और अब जो है मैं ये लगाता हूँ। ये बोर्ड काफ़ी भारी है और मुझे काफ़ी मतलब जो शिकायत है इस मॉडल से, क्योंकि इसके एंगल जो है बहुत ही नाजुक है, बहुत ही कमज़ोर हैं, तो कोई भी मिस्टेक होगी तो ये एंगल ख़राब हो सकता है, टूट सकता है। तो ये दिक्कत जो है मुझे इस मॉडल में ख़ास तौर पर जो ये स्टैंड है, ये मुझे कमी लगती है कि इसका जो स्टैंड ये एंगल है ये बहुत ही ढीला है, बहुत ही कमज़ोर है।
और अब जो है ये देखिए, ये मैं कम से कम ये आ, अगर लेंथ देखूँगा तो तीन बाय डेढ़ फीट के आसपास होगी या दो फीट के आसपास होगी। और वी होप आने वाले टाइम में जो है मैं सिक्स बाय फोर फीट का भी बोर्ड मंगवाने वाला हूँ। तो आप ये देखिए, ये मेरा लग गया है और काफ़ी मजबूत है, काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। ख़ास तौर पर ये जो लेग्स हैं वो काफ़ी मजबूत भी है, लाइट इन वेट है, पूरी तरह से एल्यूमिनियम की बनी हुई है। तो मैं सभी प्रकार के जितने भी वाइट बोर्ड स्टैंड हैं उसका लिंक डाल दूंगा। इसका सबसे अच्छी बात जो है कि आप इसमें ऑनलाइन टीचिंग कर सकते हैं। अगर आप आर्टिस्ट हैं तो ड्राइंग कर सकते हैं, कॉमिक बना सकते हैं, स्केच कर सकते हैं, ये नहीं कि सिर्फ ऑनलाइन के लिए है। और अगर आप ऑनलाइन टीचिंग नहीं करें, ऑफलाइन टीचिंग भी है, जो नॉर्मल टीचर होते हैं तो वो भी इस प्रकार के बोर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं हटा के फिर आपको दिखाता हूँ कि भैया इसको आपने कैसे इसको खोलना है, असेंबल करना है। तो बड़ी सावधानी से करना है, बड़ी केयरफुली करना है, क्योंकि ज़्यादा ताकत लगाओगे तो ये टूट भी जाएगा। तो ये देखिए यहाँ से करना ज़रा कैसे करना होता है। तो ऐसे आपने इसको करना है और ये बंद कर दीजिए जितने भी एंगल्स हैं। तो ये देखिए आराम से करना, जोर ज़बरदस्ती इस बोर्ड के साथ, बोर्ड स्टैंड्स के साथ बिल्कुल भी नहीं करनी है। ज़्यादा ताकत लगाओगे तो ये हमारा जो है स्टैंड जो है तैयार है। कहीं पर भी आप इसको फोल्ड करके रख सकते हैं। इसकी लेग्स को आप अंदर नहीं डाल सकते। आ, ये फिक्स लेग्स वाला स्टैंड है। जो फोल्डेबल स्टैंड है वो प्राइस में देखोगे तो पचास सौ दो सौ का ही अंतर है। तो उसका उसका साथ ये बेनिफिट है कि वो पोर्टेबल है, आप आसानी से कहीं पर भी रख सकते हैं, ले जा सकते हैं। जबकि इसके साथ पोर्टेबल इशू है कि मैं इसको आसानी से कहीं ले जा नहीं सकता, गाड़ी में हो या स्कूटी हो वहाँ कहीं पर भी नहीं ले जा सकता। इसके साथ एक फ़ायदा है कि इसको आसानी से आप असेंबल कर सकते हैं, लगा सकते हैं। एक बार लगा लगा दोगे कैसे इसको लगाना है, तो आप ये देखिए जस्ट किया, ये थोड़ा सा करेंगे और ये हमारा स्टैंड तैयार है बोर्ड रखने के लिए। तो फ्रेंड्स मैं वीडियो के नीचे सभी प्रकार के वाइट बोर्ड हो, चाहे वो कि, किसी भी साइज़ के हों, सभी का मैं लिंक डाल दूंगा। और आप हमारी पुरानी वीडियो में जो है कंप्यूटर या टैबलेट स्टैंड का भी रिव्यू कर सकते हैं। और वी होप आने वाले टाइम में हम बहुत सारी गेमिंग एसेसरी जैसे क्रिकेट सेट है इसका रिव्यू करने वाले हैं। तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक कीजिए। कोई डाउट हो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। धन्यवाद।